हलो एवरिवान, वेलकम तो मैं यूट्यूब चानल, मेरा नाम है स्निहा शर्मा, तो आज हम लेके आए हैं एक ऐसी हम सीरीज लेके आ रहे हैं जिसमें हम इंटरनाशनल लॉग स्टार्ट कर रहे हैं फॉर यूपीएसी सिर्विस एक्जामिनेशन, अगर आप यूपीएसी की तैयारी कर रहे हैं और आपका उप्षिनल लॉग है तो आपको इंटरनाशनल लॉग पढ़ना बहुत ज़रूरी है इसका पार्ट है Constitutional Law, Administration Law, हमारा Contract Act, टॉट, IPC, और इंटरनाशनल लॉग इसका एक पार्ट है Paper 1, Paper 2 of Optional Law अगर आपने लॉग उप्षिनल लिया है तो इस जैसे कि आप जानते हैं एक्जाम नियर बाई आ रहा है प्रिलिम्स के बाद होगा मेंस तो मेंस की तैयारी के लिए specially optional paper law के लिए मैं लेके आई हूँ अपने youtube चानल पे हमारी series जिसमें lectures मेलेंगे आपको हर subject पे जिसमें हम nature पढ़ेंगे international law का definition पढ़ेंगे, recognition पढ़ेंगे, subject of international law कितने type की treaties होती है, relationship between international law and municipal law next chapter आता है हमारा recognition जो state recognition बताता है law of sea, international organization जैसे सारे chapters हम cover करने वाले हैं तो please subscribe करें, like करें and share करें अपने aspirant friends को जो UPSC की तियारी कर रहे हैं for 2021 और 2022 के लिए तो जिस जब आपका means का exam आएगा, आपके बास इतना time नहीं होगा कि आप preparation कर पाए, mostly कोशिश करें कि आप prelim से पहले अपना means का syllabus खथम कर ले, तो optional की तियारी आप अच्छे से करके रखे, for example आपने अगर law subject लिया है और आप law graduate है तो आपकी उसको, आप उसको knowledge होगी already तो आप उसमें expert बने और अच्छे से त्यारी start करें तो आज हम करेंगे lecture 1 जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारा nature and definition of international law अगर आपको मेरी वीडियो यूसफूल लगती हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें, शेयर करें स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो तो फ्रेंस lecture 1 है हमारा introduction of international law इसमें हम देखेंगे international law क्या है उसका meaning उसके definitions दी गई है कुछ वो हम देखेंगे nature क्या है international law का प्लस हम differentiation देखेंगे public and private international law में तो यह कुछ important चीज़े है chapter 1 में अगर आप UPSC की त्यारी कर रहे हैं और उसमें आपने optional में law लिया है तो international law will be a part of it and you have to learn it तो स्टार्ट करते हैं introduction of international law आज के lecture में तो सबसे पहले हम देखते हैं जो international law words है उसका meaning क्या है तो international law words were used for the first time by Jeremy Benton Jeremy Benton नाम के एक British jurist थे जिनोंने 1780 में 1780, 18th century की end में international law का नाम लिया पहली बार तो वहां से इजात होता है हमारा international law पहली बार use करा गया ऐसे words तो इसका meaning क्या है definition क्या है और किसलिए use होता है हम जानेंगे अपने अवे lectures में तो international law जो है is a law which administers and regulates relationship between states तो first of all अगर आप law पढ़ रहे हैं जै कि international law currently हम पढ़ रहे हैं तो इसमें आप confused नहीं होएगा states में यहां पर states का meaning राज्य नहीं होता है जैसे आपने constitution पढ़ा है यहां पर state का meaning होता है nations अगर हम world के बात कर रहे हैं तो states का meaning है यहां पर हमारे देश तो अभी दुनिया में currently 200 से ज़ादा देश है हमारे world में कुछ चोटी चोटी island nations है तो उन सब territories उन सब nations और island nations चाहें वो चोटे हैं बड़े हैं किसी से attached है इन सब को administer उनके regulate करता है तो international law उन सब पर binding है उन सब nations whether US, India, UK, Singapore, every nation should follow the rules of international law तो इनके relationships हो सकते हैं क्या relationship हो रहे हैं for example, India, US में कुछ send करने का treat हुआ है, agreement हुआ है, treaties हुई है, कुछ send करना है, कुछ लेना है, import करना है, export करना है उन सब को regulate कौन करेंगे हमारे international law international law के हिसाब से वो agreements sign होंगे और वो कानून follow किये जाएंगे by the two particular states that means nations तो सबसे पहले ये clear हो गया, कि states यहां पर क्या है, nation को refers करते हैं, एक देश को refers करते हैं तो total states कौन होंगे, जो पूरे world में हमारे states है तो आगे कहता है, in doing so it enters into domain of various treaties अगर दो nation या दो से ज़्यादा nations में कोई domain बन रहा है या treaty sign हो रही है तो उनके relationship का मतलब क्या है यहां पर उनके relationship का मतलब है states, एक या एक से ज़्यादा states, nations के बीच में agreement हो रहा है individuals piece में include होते हैं, चीक है, individuals के बीच में sign हो रहा है international organization, for example, United Nation, WTO, ASEAN, different different international organizations के बीच में या state से international organization के बीच में हो रहा है, तो states का मतलब है यहां पर यह सब cover होते हैं और fourth है हमारा non-state entities, ओके तो यह चार्ट सीजे हैं जो हम international law के अंदर state को consider करते हैं फिर Jeremy Bentham के बाद, ओपन हम ने एक definition दी, उस definition को हम पढ़ते हैं ओपन हम definition के according, जो हमारा international law है, उसको क्या कहते हैं, law of nations तो यह इसका एक अलग नाम है, also known as law of nations तो यह contradict करता है national law को, ठीक है, national law क्या होता है national law की अगर हम बात करें, एक country है, for example India तो एक rule बनाया गया है, जो सर्फ इंडिया पे ही लागू होगा तो जो क्या होगा हमारा national law, और international law होता है, contradict of national law that means law of nations, यहाँ पे nation नहीं, एक एक नहीं, दो और दो से ज़ादा देशों की बात हो रही है दो या दो से ज़ादा individuals की बात हो रही है, international organizations की बात हो रही है non-state entities की बात हो रही है, समझ में आया तो law of nations, इसका दूसरा नाम है, international law का is the body of customary and conventional rules customary का मतलब क्या होता है, जो customs होता है जो for example हमारी families में काफी सालों से दिवाली पे दिये जलाए जाते हैं तो बार-बार वो use हो रहा है, कई सालों से वो custom बार-बार repeat हो रहा है तो जब उसकी usage होती है, तो वो एक custom बन जाता है तो international law में कुछ ऐसे rules है, जो बहुत time से usage में है repeat हो रहे हैं and that are known as international customs and conventional rules जो बहुत सालों से चले आ रहे हैं which are considered legally binding by civilized states तो ये जो rules है, conventional law, customs ही किसको follow करने पड़ते हैं जितने भी हमारे nations and civilized states है, इनको binding है, इनको मानना पड़ेगा in their intercourse with each other कब मानना पड़ेगा जब ये लोग एक देश दूसरे देश से कोई रिष्टा बनाता है whether trade का, export, import का mostly या कोई political relation, social relation बनाता है या welfare relation बनाता है तो इनको ये international rules follow करने पड़ेंगे फिर हम बात करते हैं एक और definition की जो आई है हमारी open name और zarybentham के बाद modern definition का मतलब क्या होता है जो traditional से अलग होती है जो अभी recently लोगों ने डाली है तो modern definition का मतलब है international law is a modern definition कहती है international law is a body of legal rules which regulates the nation of states ऐसे rules है जो legally binding है legal का मतलब है यहाँ पर आपकोस की enforcement face करनी पड़ेगी which regulates जो हमारे हर देश और दो या दो से ज़्यादा states के relationship को regulate करता है उसमें rules डालता है जो उनको मानने पड़ते हैं with each other as well as their relationship with other international actors तो इसमें international actors क्या होगे या तो individual होगे या कोई और देश है या international organization से कोई relationship बनाया जा रहा है तो यह बात हो गई हमारी definitions के बारे में अब आप अच्छे से जान सकते हो कि international law क्या होता है इसका meaning क्या है और इसकी definitions में कुछ हमारे jurist है उन्होंने जो definition दी है उनके नाम आप याद रखें फिर हम करते है next topic difference between public international law and private international law so international law भी दो types के हैं आप देख सकते हो अगर हम public international law की बात करें तो यह नाम से ही clear होता है कि यह publicly implement है public को follow करना पड़ेगा that means सारे nations को binding है private international law की अगर हम बात करें तो यह private corporates private individual private businesses के लिए हो सकते हैं तो private international law regulating relationship between private persons of two different stage for example एक individual US में रहता है और एक individual इंडिया में रहता है और वो अपने business या अपने corporate से related कोई relationship बनाते है तो वो क्या आएगा हमारा उनको क्या follow करने पड़ेंगे private international law follow करना पड़ेगा while public international law क्या होता है regulating the relationship between states तो states में यहाँ पे हैं देश जो हमारी सरकार है ठीक है हमारी government है हमारा legislature है इन दोनों के बीच में जो होता है for example government of India के बीच में या फिर United States of America के बीच में कोई relationship बनता है ठीक है for example कोई defense के parts import ये export हो रहे हैं तो उनको public international law का rule follow करना बड़ेगा second point is second difference क्या कहता है इन private international law rules are framed by the state legislature तो private international law में कौन बनाता है rules हमारा state legislature बनाता है ठीक है and जो हमारा public international law है उसमें rules कहां से बनते हैं international customs and treaties जो मैंने अभी आपको define किया आगे आने वाले chapters में हम पढ़ेंगे sources sources में हम पढ़ेंगे what is international customs and treaties these are types of sources उसमें हम अच्छे से पढ़ेंगे तो आप सारी videos देखें जिससे आपको पूरा topic clear हो जाए third difference क्या है third difference है private international law is enforced by concerned state executive ठीक है तो rules किसने बना है state के legislature ने अगर आपने constitution है politics थोड़ा सा पढ़ा हूँ है तो आपको पता होगा what is the difference between state legislature and state executive तो private international law is कौन enforce करते है रूस बनके लेकिन अब उन laws को उन कानूनों को हमें root level पे enforce करना है उनको लग करना है तो वो करेगी हमारी state के executives while public international law is enforced by international pressure and fear for example तो public international law कैसे enforce होता है हमारा जब internationally लोगों का pressure बनता है ठीक है जैसे breakage of diplomatic relations for example Russia और इंडिया में कोई diplomatic relation है और उनकी बीच में कोई problem आती है और internationally सारी countries बोलती है कि अपना diplomatic relation खतम करो तो ये कैसे follow होगा public international law के according sanctions लग जाते हैं जैसे US नहीं इंडिया पे 1998 पोकरान जो हमारा nuclear test हुआ था first उसमें sanctions लगा दिये थे इंडिया पे ओके तो fourth difference क्या है fourth difference है private international law codes are predetermined while in public international law there is no predetermined code तो अगर हम private international law की बात करें तो पहले से पता है हमें कहां जाना है हमें लेकिन public international के लिए कोई predetermined code नहीं है फिफ्थ है private international law difference from state to state ठीक है हर nation हर nation different है ठीक है different nation different private laws बनाता है अपने देश के अंदर जो business महन है उनके लिए corporates हैं उनके लिए welfare NGO सबके लिए अलग-अलग है तो यह common sense की बात है यह point बहुत easy है आपको समझने के लिए while public international law is same for all the states तो public international law क्या होगा जो हमारी सरकार पूरे देश के लिए बना रही है rule law बना रही है तो वो पूरे देश में लगव होगा ठीक है तो यह है हमारी five points किस सीच के difference between public international law क्या होता है और private international law क्या होता है next topic पढ़ते हैं हम nature तो international law का nature जानने के लिए सबसे पहले हमें जानना होगा एक statement तो एक statement है बहुत ही आप देख सकते हो यह statement international law is not law in true sense this is very this is very controversial statement international law is not law in true sense जिसका मतलब है कि जो हमारे international laws है for example हमारे कौन कौन से laws है IPC, tort, contract law तो लोग कहते हैं international law जो है वो असली में law नहीं है अगर हम सच में माने तो तो इसके कुछ supporters है तो re जिसके हैं इसके हैं कुछ supporters और कुछ है criticalizers जो अगेंस्ट में है वो criticalizers है जो कहते हैं कि यह statement गलत है और कुछ supporter है जो कहते हैं कि यह statement हमारी सही है तो अभी हम देखते हैं कि जो लोग कह रह कि यह statement सही है जिक है कि international law law नहीं है सच में तो किस बेशिस पे वो बोल रहे हैं वो की पॉइंट हम देखते हैं तो सपोर्टर क्या कहते हैं first point supporters का view है there is no legislature to enact the rule as municipal law municipal law आप सब जानते हैं ठीक है local laws होते हैं हमारे एक national laws state laws जो state में imply होते हैं और municipal जो हमारे local level पे होते हैं तो यह कहता है कि यह कोई legislature नहीं है ठीक है इसलिए यह international law law नहीं है जैसे municipal law है second point कहते है there is no executive authority कोई executive authority नहीं है to enforce international laws international law को root level पर लागू करने के लिए कोई executive authority नहीं है third point कहते है यह supporters there is no judiciary तो क्या एक रक्स निकलता है इनका यह ना कोई legislature है ना executive है ना judiciary है पूरा का पूरा structure absence है तो international law कैसे implement होगा okay फिर उसके बाद fourth दलील यह जो देते हैं supporters ठीक है fourth statement यह लोग देते हैं international law is frequently violated by states okay कि जो हमारी laws है यह ज्यादत तर time पे जो हमारे nations है उन rules को तोड़ते हैं उन laws को तोड़ते हैं लेकिन क्या आप खुद सोचिए बार बार अगर आप कोई rules तोड़ रहे हैं क्या वो rule null या void हो जाएगा और नहीं वो rule रहेगा उसकी आपको penalty या मिलेगी अगर आपको rule या law तोड़ते हैं फिर हम बात करते हैं criticizers की जो हमारे इसके against है जो कहते है international law एक law है true sense में तो उनकी आप देख सकते है statements क्या कहते है तो वो कहते है legislative body is in a shape of general assembly जो supporters है उन्होंने का ना legislature है ना executive है लेकिन जो इसके against है criticizers कहते है legislative body है लेकिन वो कि शेप में है general assembly and security council की शेप में है here convention or treaties created like a parliament जो भी हम treaties sign करते है और convention है वो हमारा parliament है in fact here law is made with global expertise and quality input जहां यहां पर कानून जो बन रहा है international law में वो पूरी दुनिया के experts मिलके बना रहे है with the quality so much and the second statement is enforcement is in the form of pressure and fear वो कहता है कि enforcement करने के लिए कोई executive body नहीं है जो body चाहिए है हमें लेकिन criticizers क्या कह रहे है criticizers कहते हैं जब हमें international law को लागू करना है तो वो कैसे लागू होता है जो पूरे देश में fear बढ़ता है पूरे देश में pressure बढ़ता है एक single country या single organization पर तो वो अपने आप enforce कर लेते हैं उस वो नेशन पर्टिकलर नेशन या करवाया जाता है कई देशों से मिलके there are many mechanism of enforcement कई तरीके होते हैं रूल को लागू करवाने के लिए for example diplomatic pressure दो देशों के बीच में diplomatic pressure बनाया जाता है कि हम तुम्हारी जो need है तुम्हारी जो हमें जो export करना है तुम्हें need वो हम नहीं करेंगे तब तक आप इस rule को लागू नहीं करते this is known as diplomatic pressure resolution passed against any country कोई country अपने पार्लियामेंटी या अपने सेनेट कॉंग्रेस में कोई resolution पास कर देती है किसी कंट्री के खिलाफ तो उसको लगता है कि जब तक हमें ये sanctions पास नहीं होंगे तब तक हमारा काम नहीं होगा या रुख जाएगा तो वो automatically उस rule या law को implement कर लेता है वो एक action लेती है जिसकी वज़ा से enforcement होता है तो जो हमारे इसके against हैं जो कहते है international law is law है वो पूरी description के साथ पताते हैं कि कैसे enforce होता है थर्ड पॉइंट कहते है judicial machinery is in a form of ICJ sorry ICJ है जो हमारी international body ठीक है ICJ क्या international court of justice this is in Hagen, Netherlands तो ये है हमारी judicial machinery for judicial convictions ठीक है तो judicial forum, arbitration forum, ad hoc arbitrations these are international bodies for judicial mechanism तो इन्होंने तीनों का description दिया with evidence conclusion क्या निकलता है तो जब हम nature पढ़ रहे हैं international law का हमने supporters को देखा, हमने criticizers को देखा उसके बाद हम देखने हैं कि क्या सच है conclusion ही निकलता है, international law is law है हमारा ठीक है, global level पे है तो इसके कुछ different different consequences है different different types की form है, structure है ठीक है, कोई parliament नहीं है लेकिन convention and treaties को parliament consider करा जाता है कोई legislature नहीं है लेकिन general assembly or security council को as a legislature देखा जाता है enforcement करने के लिए हमें काफी सारी councils दी गई है और हमारा जो global pressure पड़ता है उसकी वजह से fear बढ़ता है लोगों में और अपने आप laws implement करने पड़ते हैं ICJ, International Court of Justice जैसी बैठी हमारी arbitration form है जो हमारी judicial proceedings करती है लोग की तरह नहीं है लेकिन हम इसको compare नहीं कर सकते हैं municipal law से और international law क्या है हमारा एक true sense में law है एक सच में law है और laws की तरह तो friends यह था आज का हमारा lecture 1 जिसमें हम इने detail में international law का chapter 1 cover करा next हम पढ़ेंगे sources of international law next lecture में तो प्लीज सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर इफ यू फाइंड यूसफुल और प्लीज सब्सक्राइब करें अपने जो aspirants friends हैं उनको जरूर शेयर करें ताकि वो भी अच्छे से understanding कर सके सो थांक्स फूर वाजिंग